नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Belt Drive और geardrive के बीच में क्या डिफरेंस होता है, कैसे ये दोनों ड्राइव एक दूसरे से अलग हैं। ये दोनों ड्राइव मैकेनिकल ड्राइव का टाइप हैं। इन दोनों ड्राइव्स के द्वारा हम मोशन या पावर को ट्रांसमिट करते हैं ड्राइवर शाफ्ट से ड्रिवन शाफ्ट तक। जो Belt Drive है ये एक फ्रिक्शन ड्राइव है, क्योंकि इसमें हम बेल्ट और पुली के बीच में जो फ्रिक्शन फोर्स होता है उसको यूटिलाइज करके पावर या मोशन को ट्रांसमिट करते हैं ड्राइविंग शाफ्ट से ड्रिवन शाफ्ट तक। जबकि जो geardrive है ये एक इंगेजमेंट ड्राइव है, क्योंकि इसमें हम गियर के टीथ की सक्सेसिव एंगेजमेंट और डिसएंगेजमेंट करके पावर या मोशन को ट्रांसमिट करते हैं एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट तक। Geardrive के केस में जो फ्रिक्शन फोर्स होता है उसका डायरेक्ट कोई रोल नहीं होता। अगर हम बात करते हैं ड्राइव एलिमेंट की, Belt Drive के केस में हमारे जो ड्राइव एलिमेंट होते हैं वो ये दो पुली होती हैं और एक बेल्ट होती है, ये हमारे ड्राइविंग एलिमेंट होते हैं। जो geardrive होती है इस केस में हमारे जो ड्राइव एलिमेंट होते हैं वो हमारे गियर्स होते हैं। एक बड़ा गियर होता है, एक छोटा गियर होता है। जो स्मॉल साइज का गियर है उसे हम पिनियन कहते हैं। तो गियर और पिनियन की इसमें ड्राइव एलिमेंट के तौर पर कार्य करते हैं। प्रिसाइज अलाइनमेंट, जब भी हम मोशन या पावर को ट्रांसमिट करते हैं Belt Drive के केस में हम थोड़ी बहुत जो स्मॉल मिस अलाइनमेंट है उसको टॉलरेट कर सकते हैं, तो इसमें ज़्यादा प्रिसाइज अलाइनमेंट की आवश्यकता नहीं होती। अगर बात करते हैं geardrive की, तो इस केस में हमें हाईली प्रिसाइज अलाइनमेंट चाहिए। अगर थोड़ी सी भी मिस अलाइनमेंट या एंगुलर मिस अलाइनमेंट हो जाती है तो उस केस में क्या होगा, वाइब्रेशन हो सकती है, नॉइस हो सकती है, रैपिड वियर हो सकता है टीथ का। तो geardrive के केस में जो अलाइनमेंट होगी गियर्स की, शाफ्ट की, वो सभी प्रिसाइजली होनी चाहिए। लाइन एंड सरफेस कॉन्टैक्ट, जो Belt Drive होती है इस केस में जो बेल्ट और पुली के बीच में सरफेस कॉन्टैक्ट होता है, एरिया कॉन्टैक्ट होता है। जो geardrive होती है इस केस में लाइन कॉन्टैक्ट होता है। जो मैटिंग गियर्स होते हैं उनके टीथ के बीच में लाइन कॉन्टैक्ट होता है। उसके बाद है डिज़ाइन। अगर हम इन दोनों डायग्राम को देखते हैं तो देखने से ही हमें पता चल जाता है कि जो Belt Drive है इसका जो डिज़ाइन है वो सिंपल डिज़ाइन होता है, ये एक फ्लेक्सिबल इक्विपमेंट डिज़ाइन है। Geardrive के केस में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन geardrive के केस में होता है, क्योंकि जो टॉलरेंसेज होती हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं geardrive के केस में, तो काफ़ी कॉम्प्लेक्सिटी होती है डिज़ाइन में। उसके बाद बात करते हैं रोटेटिंग डायरेक्शन, जब भी दोनों ड्राइव्स पे ऑपरेशन परफॉर्म होता है तो इनकी जो रोटेशन है वो किस प्रकार से होती है। जो Belt Drive होती है इस केस में जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन होती है वो सेम डायरेक्शन में भी हो सकती है, अपोजिट डायरेक्शन में भी हो सकती है, क्योंकि इसमें हम ओपन बेल्ट या जो क्लोज्ड बेल्ट, क्रॉस्ड बेल्ट है उसके मैकेनिज्म को हम इसमें फॉलो करते हैं। जो gear drive होती है इसमें जो गियर्स होते हैं, जो ड्राइवर और ड्रिवन शाफ्ट हैं, जो बेसिकली वो अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करती हैं। हाँ, अगर हम इंटरमीडिएट गियर्स का या एडिशनल गियर को यूज़ कर लेते हैं तो उस केस में हम सेम डायरेक्शन में भी रोटेट करवा सकते हैं। लेकिन ऐसी स्थिति में होगा क्या कि जो डिज़ाइन है काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है, पावर लॉसेज हैं जो बढ़ जाते हैं। टाइप ऑफ drive, जो Belt Drive होती है ये नॉन पॉजिटिव drive होती है, क्योंकि इस केस में क्या होता है कि जो स्लिप और क्रीप हैं वो फ्रीक्वेंटली हो जाते हैं और इससे हमें जो कांस्टेंट वेलोसिटी रेशो हमें इसमें नहीं मिलती। लेकिन जो gear drive होती है ये एक पॉजिटिव drive होती है, इसमें हमें जो वेलोसिटी रेशो है वो कांस्टेंट रहती है, इसमें कोई किसी प्रकार की स्लिप की कोई दिक्कत नहीं रहती, क्रीप नहीं होता, लीकेज की समस्या बहुत कम रहती है। उसके बाद है centre distance. Centre distance basically होता है कि जो ड्राइवर और जो ड्रिवन शाफ्ट है उनके बीच का जो सेंटर डिस्टेंस है। तो अगर हम इन दोनों डायग्राम को देखें, सपोज एक शाफ्ट ये है और दूसरी शाफ्ट ये है, दोनों के बीच डिस्टेंस ज़्यादा है। अगर यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ तो बहुत लॉन्ग डिस्टेंस आपको देखने को मिल रहा है दो शाफ्ट, दो पुलीज के बीच में और शाफ्ट के बीच में। और gear drive के केस में अगर देखें बहुत ही स्मॉल डिस्टेंस है, अगर इस केस में देखें बहुत ही स्मॉल डिस्टेंस है। तो यहाँ का हम कह सकते हैं कि जो Belt Drive होती हैं ये जो ड्राइवर और जो ड्रिवन शाफ्ट होती है उनके बीच में अगर लॉन्ग डिस्टेंसेस भी है तो उसके लिए काफ़ी सूटेबल रहती हैं। तो हम फ्लैट बेल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, ओपन और क्रॉस मैकेनिज्म है जो Belt Drive का उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो gear drive होती है ये बेसिकली स्मॉल डिस्टेंस के लिए इसको प्रेफर किया जाता है। अगर हमें लार्ज डिस्टेंस अगर करना पड़ता है तो इस डायग्राम को अगर आप देख सकते हैं तो हमें bulk gears, number of gears बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमें चाहिए, जिससे क्या होगा कि हमें थोड़े-थोड़े डिस्टेंसेस पे आइडल गियर्स लगाने पड़ेंगे और जिससे होगा क्या, पावर लॉसेज हैं बढ़ जाएँगे, सिस्टम का जो वेट है वो बढ़ जाएगा। उसके बाद बात आती है कि स्पेस की। स्पेस अगर हम देखते हैं Belt Drive के केस में हमें जो स्पेस चाहिए वो ज़्यादा स्पेस चाहिए, लेकिन gear drive क्या है कि जो डिज़ाइन है जो कॉम्प्लिकेटेड तो होता है बट कम्पैक्ट रहता है, तो इस केस में हमारा जो स्पेस रिक्वायरमेंट है वो कम रहता है। फ्रिक्शन लॉस, फ्रिक्शन लॉस की अगर हम बात करते हैं कि जो Belt Drive होती है इस केस में जो फ्रिक्शन लॉस है वो ज़्यादा होता है, फ्रिक्शन लॉस ज़्यादा होगा। और जो Gear Drive होती है इस केस में जो फ्रिक्शन लॉस है वो कम होता है, क्योंकि जो Belt Drive होती है इसमें सरफेस कॉन्टैक्ट होता है और सरफेस कॉन्टैक्ट अगर ज़्यादा है और बेल्ट और drive बेसिकली फ्रिक्शन फोर्स पे ही कार्य करती हैं, तो यहाँ पर क्या है कि सरफेस कॉन्टैक्ट होने से ज़्यादा पावर है जो वो लॉस होती है हाई फ्रिक्शन होने के कारण। और जो Gear Drive होता है यहाँ लाइन कॉन्टैक्ट होता है जिसके कारण लो फ्रिक्शन लॉस होता है और जिसके कारण पावर लॉस भी कम रहता है। लुब्रिकेशन की अगर बात करते हैं, लुब्रिकेशन Belt Drive के केस में हमें ओकेजनली ही चाहिए, आवश्यकता भी नहीं पड़ती कई बार। लेकिन जो Gear Drive होती है यहाँ पर हमें रेगुलर इंटरवल के बाद लुब्रिकेशन की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि यहाँ पर होता क्या है कि दो रिजिड बॉडी आपस में कॉन्टैक्ट में रहती हैं, लगातार कॉन्टिन्यूस कॉन्टैक्ट में रहती हैं। अगर आप इस डायग्राम्स को देखते हैं कि जो भी गियर्स हैं वो आपस में कॉन्टैक्ट में रहते हैं, रिजिड बॉडीज हैं। और जब हाई स्पीड या हैवी लोड एप्लीकेशन की बात करते हैं तो Gear Drive के केस में जो गियर्स होते हैं वो लुब्रिकेटिंग जो ऑयल है उसमें इमर्स्ड रहते हैं, तो जिससे होगा क्या कि जो फ्रिक्शन है वो कम हो जाएगा, जो हीट है वो भी लुब्रिकेटिंग ऑयल की थ्रू चली जाएगी, अगर कोई वियर्स का डेब्रिस है वो भी लुब्रिकेटिंग ऑयल के माध्यम से चला जाएगा। तो Gear Drive में हमें रेगुलर इंटर, इंटरवल पर लुब्रिकेशन की आवश्यकता पड़ती है। उसके बाद स्पीड रिडक्शन, स्पीड रिडक्शन और वेलोसिटी रेशो। जो Belt Drive होती है ये हमें स्पीड रिडक्शन को प्रोवाइड नहीं करती, वेलोसिटी जो रिडक्शन, वेलोसिटी जो रेशो है वो भी कम रहती है, बेसिकली कम रहता है Belt Drive के केस में, one ratio one two one ratio four तक रहता है। लेकिन जो Gear Drive होती है यहाँ पर हमें हाई स्पीड रिडक्शन मिलती है जिसे बड़ी आसानी के साथ अचीव किया जा सकता है। और जो इसमें अगर हम बात करते हैं जो वेलोसिटी रेशो है वो भी तकरीबन ज़्यादा रहती है, वन रेशो वन से लेकर वन रेशो हंड्रेड तक हम इसमें अचीव कर सकते हैं। वाइब्रेशन डैम्पिंग की अगर हम बात करते हैं, वाइब्रेशन डैम्पिंग जो Belt Drive होती है तो यहाँ पर ये वाइब्रेशन को एब्जॉर्व कर सकते हैं, क्योंकि इसमें फ्लेक्सिबल एलिमेंट का हम इस्तेमाल करते हैं। जो Belt Drive होती है ये एब्जॉर्व कर लेती है वाइब्रेशन को। और जो Gear Drive है यहाँ कोई फ्लेक्सिबल लिंकेज तो है नहीं है जिसके कारण वाइब्रेशन है वो सीधा ट्रांसमिट हो जाती है मशीन यूनिट से प्राइम मूवर तक, तो जिससे क्या है कि इसमें डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ हमने एक इंटरमीडिएट फ्लेक्सिबल एलिमेंट है, अगर इसकी हम बात करते हैं, जो Belt Drive है इस केस में जो इंटरमीडिएट फ्लेक्सिबल एलिमेंट है वो एग्जिस्ट होता है। एग्जिस्ट का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो बेल्ट है, दोनों पुलिस के बीच में जो बेल्ट है ये फ्लेक्सिबल एलिमेंट का कार्य करती है, और जो फ्लेक्सिबल एलिमेंट है ये वाइब्रेशन जो जनरेट होती है ड्रिवन शाफ्ट में उसको ये एब्जॉर्व करती है और जिससे जो ड्राइवर शाफ्ट है उसको ये प्रोटेक्ट करती है। और इस फ्लेक्सिबल एलिमेंट के होने से हमें लॉन्ग डिस्टेंसेस पर भी हम मोशन और पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं। लेकिन gear drive के केस में कोई फ्लेक्सिबल एलिमेंट ना होना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, गियर और गियर के बीच में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है, जो एक गियर के टीथ दूसरे गियर के टीथ के साथ मैचिंग कर रहे हैं। यही कारण है कि ये एक रिजिड drive इसको कहा जाता है। और जो Belt Drive है इसमें फ्लेक्सिबल एलिमेंट की मौजूदगी होने के कारण इसे फ्लेक्सिबल और फ्रिक्शन drive इसको कहा जाता है। उसके बाद आता है हैवी पावर ट्रांसमिशन। जो Belt Drive है यहाँ पर हम ज़्यादा पावर को, टॉर्क को ट्रांसमिट नहीं कर सकते, तो कह सकते हैं कि ये लार्ज टॉर्क और पावर ट्रांसमिशन के लिए प्रेफर नहीं करते। लेकिन जो gear drive है यहाँ हाई हैवी पावर ट्रांसमिशन संभव है, लार्ज पावर और टॉर्क को इसमें ट्रांसमिट किया जा सकता है। एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर का क्या इफेक्ट रहता है दोनों के केसेस में? जो Belt Drive है यहाँ पर जो बेल्ट होती है उसकी लेंथ इंक्रीज, अगर टेम्परेचर, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर अगर बढ़ जाता है तो Belt Drive की जो लेंथ है वो भी बढ़ जाती है, तो जिससे क्या होगा, स्लिप जो है, स्लिपेज प्रोड्यूस होगी। लेकिन जो gear drive है यहाँ अगर टेम्परेचर में वेरिएशन आ जाता है तो उसका बिल्कुल ना के बराबर इसमें इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि जो Belt Drive है अगर टेम्परेचर बढ़ जाता है, टेम्परेचर बढ़ने से स्लिप, स्लिप भी बढ़ जाती है। उसके बाद आता है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी की अगर हम बात करते हैं, Belt Drive की जो एफिशिएंसी है वो कम होती है, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें पुली और बेल्ट के बीच में सरफेस कॉन्टैक्ट है, जिसके कारण ज़्यादा पावर का लॉस होता है, ज़्यादा फ्रिक्शन होने के कारण। और यही कारण है कि इसकी जो एफिशिएंसी है वो 92 से 96% के बीच में रहती है। अगर gear drive की बात करते हैं तो इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है और इसकी जो एफिशिएंसी है तकरीबन 99% से ऊपर रहती है। यहाँ पर जो गियर्स के टीथ हैं ये लाइन कॉन्टैक्ट में हैं, ना यहाँ पर स्लिप प्रोड्यूस होता है, ना यहाँ पर पावर लॉस होता है, एक रिजिड drive है, फ्रिक्शन लॉसेस कम है, जिसके कारण इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है।
उसके बाद अगर हम बात करते हैं सिस्टम डैमेज की, अब सिस्टम डैमेज की अगर हम बात करें कि अगर Belt Drive के केस में बेल्ट का फेलियर हो जाता है या बेल्ट किसी भी कारण से ब्रेक हो जाती है, तो उससे क्या होगा कि जो ड्राइवर और जो ड्रीवन है वो दोनों, उन दोनों के बीच जो कनेक्शन है वो टूट जाएगा, आइसोलेट हो जाएगा। तो एक प्रकार से क्या होगा कि जो शॉक या वाइब्रेशन है वो ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो एक प्रकार से जो Belt Drive है यहाँ पर सिस्टम या मशीन डैमेज होने के चांसेस नहीं होते। लेकिन जो gear drive है, अगर यहाँ पर गियर का एक या दो टीथ भी अगर डैमेज हो जाते हैं, फेलियर ऑफ गियर हो जाता है, तो काफ़ी सीरियस ब्रेकडाउन होने के चांसेस हैं मशीन के। जो भी सिस्टम है, मैकेनिकल सिस्टम जो भी अडोप्ट किया है, तो उसके डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा हैं। लाइफ स्पैन की अगर बात करते हैं, जो Belt Drive है इसकी लाइफ कम होती है, gear drive की लाइफ है वो ज़्यादा होती है। इंस्टॉलेशन और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट की अगर बात करते हैं तो जो Belt Drive की जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो कम होती है, gear drive की इंस्टॉलेशन और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ज़्यादा होती है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन की, दोनों ड्राइव्स का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है। जो Belt Drive है इसका प्रयोग हम फ्लोर मिल्स में करते हैं, जो इंजन में टाइमिंग बेल्ट है उसमें करते हैं, शूइंग मशीन में करते हैं, ट्रेड मिल्स में करते हैं, मिल इंडस्ट्री में, कन्वेयर में, वॉशिंग मशीन में, लेथ मशीन पर, मिलिंग मशीन पर, ड्रिलिंग मशीन पर, पेपर मिल्स इत्यादि। ये बहुत सारी एप्लीकेशन है जो हम Belt Drive की अपने इर्द गिर्द देखते हैं। अगर gear drive की बात करें तो इसके भी अपने एप्लीकेशंस हैं, प्रिंटिंग मशीन में, हैंड ड्रिल में, स्टीयरिंग में, क्लोक में, वॉचेज में, रोबोट्स में, गियर बॉक्स में, रोलिंग मिल्स में, माइनिंग इंडस्ट्री में, पेपर इंडस्ट्री में, सीमेंट इंडस्ट्रीज में, तो बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। तो ये आज हमने आपके साथ डिस्कस किया मैकेनिकल ड्राइव के दो टाइप थे, Belt Drive और gear drive. ये कैसे एक दूसरे से अलग हैं, इन दोनों में कार्य किस प्रकार से होता है, वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जिसके द्वारा हम बता सकते हैं कि इन दोनों में मेन डिफरेंसेस क्या हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।